वेलकम फ्रेंड्स आपका एक बार फिर से स्वागत है आज 21 नौवंबर संडे है और आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत सी बेकेंसिया है जो गल्फ और यूरोप दोनों जगह के लिए है और आज संडे के दिन भी कुछ ओफिसों में इंटर्विव चल रह है तो हम वीडियो के सुरू करते है आज का बेकेंसिय जो है कुवैद के लिए रिक्वाइरमेंट है लोंग तम जोब है इसके क्लाइंट इंटर्विव 22 और 23 नौवंबर को होगा अनुप टेक में होगा यह SM Associate Office से रिक्वाइरमेंट है इसमें एपलाई करने के लिए बेके Cartill Electrician, Dyke Fe sack Pack full head pipe hear chilled water के लिए BMS technician, Fire Local technician, Plumber Fire Fighting, Plumbing-UM में-Tekníchecken घ्रफट मैंटब चाहिए ऐसा वे फायरफ़ाइटिंग apply कर सकते है apply करने के लिए आपको client interview जो है इसका 22 और 23 नौबर को होगा sm associate office से इसके लिए आपको client interview face करना होगा उससे पहले आप अपने cv इनको mail कर दे तो बहतर है job kuwait 786 at direct gmail.com पे next vacancy सौधी अरब के लिए requirement है यह support service catering company के लिए requirement है इसका client interview 22 और 23 नौबर को हो रहा है फैसल management office से इसमें apply करने के लिए vacancy है unit manager, storekeeper, Indian cook, salad chip, continental cook, बचर, mess hall supervisor और baker की requirement है इनको apply करने के लिए आपको इनसे related कमसे कम past साल का experience होना चाहिए industrial catering का और company representative की requirement इनके पास गल्फ का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए इसका client interview 22 और 23 नौबर को हो रहा है मुंबई से जो facial management service requirement है तो आप इसके लिए client interview face कर सकते है 22 और 23 नौबर को next vacancy दुबई के लिए और कतर के लिए requirement है AG enterprises office है दुबई के लिए free requirement है कोई charges नहीं लगेगा यह leading cement company है इसमें apply करने के लिए vacancy है industrial electrician assistant electrician instrument technician assistant mechanical fitter और एसिस्टेंट की requirement है instrument technician के लिए mechanical fitter की requirement है इन सभी vacancy हो के apply करने के लिए आपका passport ECNR qualification होना चाहिए diploma या IT और पांस साल का experience होना चाहिए recovery cement plant का और English का knowledge है तो आप इसके लिए apply कर सकते है all round mason की requirement है इनका salary 200 दरहम पलस 300 दरहम रहेगा यह भी गल्फ experience चाहिए अगर आप इन सब vacancy के लिए इंट्रेस्टेड है तो आप इसके लिए apply कर सकते एजी इंटरप्राइस ओफिस से यह वीजा टिकट सब कुछ फिरी है और कतर के लिए requirement है यह semi government company है यह बी आईपी कलब के लिए requirement है इसका भी वीजा रेडियो बहुत ही जल्द flight होगा इसमें apply करने के लिए इनको apply करने के लिए आपको कम से कम दो साल का experience होना चाहिए और English का knowledge है तो आप इसके लिए apply कर सकते कतर में एक और company के लिए requirement है उसमें apply करने के लिए cutting master की requirement है जो अबया के लिए चाहिए अबया बनाने वाले जो बुरका बोला जाता है वो बनाने के लिए requirement है और tailor चाहिए अबया बनाने वाले की चीप कुक की requirement है फास्ट फूड के लिए यह अगर आप इसके लिए इंट्रेस्टेड है तो आप एजी इंटरप्राइस में इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर दे carrier-ag-interprices.com पे यह दुबई और कतर के लिए requirement है नेक्स्ट बेकेंसी कुवेद के लिए है oil and gas refinery maintenance project के लिए requirement है इसका client interview महिने के last में हो गई यानि नॉवंबर के last में short listing इसका चल रहा है मुंबई, चन्नाई, कोची और बडोद्रा में एस या पाउर ओवर्सीज ऑफिस से इसमें apply करने के लिए बेकेंसी इस्टूमेशन डिपार्टमेंट के लिए requirement है इंजीनियर की requirement है इस्टूमेशन मेंटेनेंस के लिए और सुप्रॉआजर की requirement है इस्टूमेंट एनलाइजर इस्टूमेंट और मैटेरियल कंट्रोलर, fire alarm इनको चाहिए इनको चाहिए इनको चाहिए इनजीनियर की requirement के इक लिए इनको चाहिए एसी कंट्रोल टेकनीशियन और एसी एलेक्ट्रीशियन फिटर की रिक्वार्मेंट है पाइप और डक्ट के लिए वेल्डर चाहिए ब्रेजर के लिए इसका फोल्डर चाहिए इनके पस्थाट पाटी सर्टिफिकेट होना चाहिए इन सभी वेकेंसियों के एपलाई करने के के लिए आपको आठ साल का ओयल एंड गैस फिल्ड से एक्सपिरेंस होना चाहिए और इंगलिस अर्बिक का नॉलेज है तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं एपलाई करने के लिए आपको क्लाइंट इंटर्विव भी फेस करना होगा उससे पहले आप सोट लिस्टिं 29 नॉवंबर को मुंबई में और 30 नॉवंबर को दिल्ली से हो रहा है मुस्तफा इंटरनेशनल ओफिस से इसमें अपलाई करने के लिए वेकेंसी है वेटर और वेटरेस की रिक्वारमेंट है पचास आदमियों की रिक्वारमेंट है इनका सेलरी भी मेंसन किया हुआ है 120 के केशियर और सेल्स लेडी की रिक्वारमेंट है इनका सेलरी 150 केड़ी प्लस 50 केड़ी रहेगा क्लीनर की रिक्वारमेंट है इनका सेलरी 100 केड़ी प्लस 20 केड़ी रहेगा बेकरी पेश्टरी चीप की रिक्वारमेंट है इनका सेलरी 140 केड़ी प्लस 50 केड़ी रहेगा करने के लिए आपको बैक्सीन दोनों डोज लगे होना चाहिए कोबीड शील्ड का और इनसे रिलेटेड आपको अगर एक्सपिरियंस है तो आप इसके लिए एपलाई कर सकते हैं एपलाई करने के लिए आपका जो फाइनल क्लाइंट इंटर्व्यू मुंबई में 29 को दिल्ली में हो रहा है मुस्तफा इंटर्नेशनल ओफिस से इसके लिए आप विजिट कर सकते हो ओफिस नेक्स्ट वेकेंसी के लिए है यह दाली कंपनी के लिए इसे एपलाई करने के लिए आपको गल्फ का एक्सपिरेंस होना चाहिए क्लाइंट इंटर्व्यू जो है क्लाई से नेक्स्ट वीक में हो रहा है स्काईप पे होगा वीडियो कॉलिंग पे लॉंग टॉम जोब है यह एसंट ओफिससे इसका रिक्वार्मेंट है इसमें अपलाई करने के लिए बेकेंसी है स्टील इस्टेक्चेर्ल वेल्डर की रिक्वार्मेंट है और एचबीएस Pump Mechanic की requirement है Fixing Pump और Tank General Mechanic Equipment के लिए Instrument Technician Instrument Fitter Electrical Fitter Mechanical Fitter Grander GI Piping and Trucking की requirement है Fire Cabling CCTV System Installer PVC Piping की requirement है इन सभी Vacancy के apply करने के लिए आपके Gulf का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है यह दली कमपनी है Qubait के लिए इसे apply करने के लिए आप अपने CV इनको mail कर दे Qubait job 11218.gmail.com SM Associate Office से यह requirement है Qubait के लिए Next Vacancy Oman में मसकत के लिए requirement है Betro International Office से इसमें apply करने के लिए vacancy है Pipeline के लिए foreman और piping के लिए foreman Hydro Test के लिए technician Civil में foreman Mason, Carpenter Steel Fixer TIG Arc Welder Downhill Dolimix Welder के requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आप अपने CV इनको mail कर सकते है Betro vs.gmail.com पे यह Betro Travels Office से Oman के लिए requirement है Next Vacancy Oman के लिए है यह semi government company है CPI company Asyaad company का नाम है यह free requirement है Prerna Consultancy Office से इसका client interview 28 और 29 नौंबर को होगा Anuptek में इसमें apply करने के लिए vacancy है Airless spread painter के requirement है 100 आदमियों के जरूरत है Sand Blaster के requirement है यह 200 आदमियों चाहिए इसमें salary भी income mention किया हुआ salary जो है आपको 186 पलस रहेगा आपके experience के उपर रहेगा जो भी आपका experience होगा वो आपको 186 रियाल उमानी रियाल से लेकर के जो भी आपका experience होगा उसके हिसाब से मिलेगा पलस इसमें OT भी आपको मिलेगा अगर आप इसके लिए interested है तो आप अपने CV इनको short listing के लिए mail कर दे interview at the rate prernaconsultancy.com पे और इसका client interview भी हो रहा है 28 और 39 को मुंबई में जो अनुप्टेक में होगा प्रेना कंसल्टन्सी ओपिस से next vacancy कुबेद के लिए requirement है यह maintenance department के लिए requirement हो बहुत बड़ vacancy है इसे apply करने के लिए आपके पास qualification होना चाहिए IT या diploma और कम से कम आठ साल का experience होना चाहिए तो आप इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए इसमें vacancy है HBAC के लिए requirement है इनको HBAC में 4man, technician, chiller operator, boiler operator और boiler technician की requirement है electrical में इनको चाहिए 4man, technician, control technician plumbing and fire fighting service में चाहिए 4man और plumber, firefighting technician और pump operator की requirement है civil department में चाहिए 4man, civil के लिए aluminium technician, furniture carpenter painter, technician, aplastory technician की requirement है mechanical services में चाहिए mechanical department में 4man, maintenance technician और fire alarm system के लिए 4man, fa operator diesel generator के लिए चाहिए 4man और technician left के लिए चाहिए इनको 4man, technician और operator grader operator telephone exchange में चाहिए 4man, technician और operator CCTV department के लिए चाहिए 4man और technician general 4man की requirement है purchaser, buyer चाहिए जिनके पस qualification degree या diploma होना चाहिए SAP के knowledge होना चाहिए आपको इन सबसे related experience है आपके पस qualification, ITA या diploma है 8 साल का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है PAMA International Office से apply करने के लिए आप अपना cb इनको mail कर दे pamathane.gmail.com पे यह PAMA International Office से कुबैत के लिए requirement है next vacancy, अबुधाबी के लिए requirement है यह shutdown project है ADNOC, इसका short listing चल रहा है client interview 23 November को हो रहा है Reliance Manpower People Office से इसमें apply करने के लिए vacancy है, mechanical supervisor इनके पास qualification diploma हो ना चाहिए Mechanical डिपार्टमेंट से Mechanical forment की requirement है diploma होना चाहिए mechanical department का और mechanical technician की requirement है इनके पास qualification IP या diploma हो तो इसके लिए apply कर सकते है इसे apply करने के लिए आपका experience जो के रोटेटिज का steam, gas, turbine. subscribe का और compressor pump का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है, apply करने के लिए आप Reliance Manpower People में अपना CB इनको mail कर दे, इनका mail ID भी है और इनका client interview 23 नौवंबर को हो रहा है, Mumbai में Reliance Manpower People office से Next vacancy, Oman के लिए है, Industrial Catering Facility Management Company के लिए इसका final client interview Mumbai में next week में होने वाला है, अगरवाल service office से यह Mumbai में है, और इसमें apply करने के लिए vacancy है, project manager की requirement है, salary इनका ओमानी रियाल में रहेगा जो 3000 ओमानी रियाल रहेगा, इनके पास qualification degree या डिप्लोमा होना चाहिए, hotel management में और experience भी होना चाहिए, catering management में कम से कम 18 साल का resident manager की requirement है, salary 600 ओमानी रियाल से लेकर के 900 ओमानी रियाल रहेगा, इनके पास qualification degree या डिप्लोमा होना चाहिए, hotel management का और कम से कम 10 साल का experience होना चाहिए, catering facility management में XK2 chief की requirement है, salary इनके 1200 ओमानी रियाल रहेगा, इनके पास qualification degree या डिप्लोमा होना चाहिए, hotel management से और experience catering management का होना चाहिए, कम से कम 15 साल का project coordinator की requirement है, waste management के लिए, इनका salary 450 ओमानी रियाल रहेगा, experience इनके होना चाहिए, facility management का hygiene officer की requirement है, salary इनका 300 ओमानी रियाल रहेगा, ये graduate होना चाहिए, और कम से कम 3 साल का experience होना चाहिए Dietician की requirement है, ये male में होना चाहिए, इनका salary 300 ओमानी रियाल रहेगा, 5 साल के experience के साथ, food industry का site supervisor की requirement है, waste management के लिए, इनका salary 180 ओमानी रहाएगा, इनका experience जो है hydraulic and company list का होना चाहिए तो आप इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए आप अपना cb इनको mail कर दे अगर्वाल service 218.gmail.com पर या कुछ information चाहिए तो आप इनको contact कर सकते है यह अगर्वाल service office से ओमान के लिए requirement है next vacancy ओमान के लिए है अस्याद company का नाम है यह semi government company है CPI company है free requirement है इसके client interview 28 और 29 नौवंबर को हो रहा है प्रहना consultancy office से इसमें apply करने के लिए vacancy है valve mechanic की requirement है 100 आदमियों की जरूरत है scalp holder की requirement है 100 आदमियों की जरूरत है salary 186 ओमानी रहेगा और आपके experience के हिसाब से उपर नीचे हो सकता है प्लस इसमें आपको over time मिलेगा अगर आप इसके लिए interested है तो आप अपना CB इनको mail कर दे और final client interview में आपको visit करना होगा प्रहना consultancy office में जो यह मुंबई में होगा अनुप टेक के रबाले में next vacancy बुर्णाई के लिए requirement है यह oil and gas company इसका interview मुंबई और चन्नाई में हो रहा है 23 नौंबर और 27 नौंबर को यह onshore project के लिए है 6 मन्त का यह job है 6 मन्त के लिए requirement है और offshore के लिए भी इसमें requirement है यह AGP International Service Office से है onshore के लिए इनको requirement है 6 मन्त का यह project है इसमें apply करने के लिए vacancy है blasting, painting and insulation supervisor, blasting and painting supervisor, insulation supervisor, scalp holding supervisor, turnaround coordinator, send blaster and painter की requirement है और insulator की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आपको 5 साल का experience होना चाहिए oil and gas industry का और offshore के लिए requirement है यह 5 साल का project है इसमें apply करने के लिए vacancy है construction के लिए supervisor, assistant चाहिए construction supervisor के लिए fabrication, workshop supervisor की requirement है rigging, painting और welding के लिए senior QC inspector की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आपको कम से कम 10 साल का oil and gas refinery का offshore project का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए आप अपने CB इनको mail कर दे team88.agpindia.com पे यह AGP international service office है ब्रोनी के लिए requirement है और इसका client interview भी हो रहा है जो 23 और 27 नौबर को होगा next vacancy United Arab Emirates, बहरीन, दुबाई और रोमानिया के लिए requirement है यह भाटिया employment office से requirement है दुबाई के लिए requirement है furniture company में इनको में apply करने के लिए vacancy है furniture carpenter, finishing carpenter, carpenter helper और joiner auto के draftment की requirement है sofa maker, carton maker, joinery painting foreman और SS welder, polisher, joinery side supervisor, aluminium fabricator, aplostry, glass fitter, joinery fit out estimator, machine operator, beam essay edge router में और wood polisher की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आपको gulf का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है furniture company United Arab Emirates के लिए requirement है और बहरीन के लिए चाहिए इनको solar installation company के लिए इसमें apply करने के लिए vacancy है solar project engineer की requirement है इनके पास qualification और past साल का experience होना चाहिए electrical solar PV design engineering में project estimator की requirement है इनका experience cost estimation preparation का होना चाहिए small medium steel fabrication project का metal fabrication supervisor की requirement है इनका experience heavy industrial engineering का है तो आप इसके लिए apply कर सकते है यह बहरीन के लिए requirement है भाटिया employment office next दुबाई के लिए facility management company है इसमें apply करने के लिए vacancy है building external facet cleaning की requirement है label 1 और level 3 का इनके पास valid certificate होना चाहिए planning engineer, HBC technician और tile maintenance mission की requirement है यह दुबाई में facility management company के लिए requirement है next रोमानिया के लिए है रोमानिया में इनको requirement है CAM programming engineering और CNC service automation engineer CNC turbo and installation technician की requirement है यह सभी vacancy जो है भाटिया employment service office है United Arab Emirates, Bahrain, Dubai और रोमानिया के लिए इसे apply करने के लिए आप अपने CB इनको mail कर दे इनका mail ID भी दिया हुआ और कुछ information चाहिए तो आप इनसे contact कर सकते है इनका contact number भी है यह भाटिया employment service office requirement है next vacancy SS dynamic office requirement है Gulf के लिए इसका client interview 22 और 24 नौंबर को हो रहा है मुंबई में 22 नौंबर का जो इन्टर्वी हो रहा है उसमें apply करने के लिए vacancy है पेट्रोल पॉम्प के लिए supervisor पेट्रोल पॉम्प एटेंडेंट्स और ओइल चेंज के लिए worker car washer केशियर की requirement है इस्टोर एटेंडेंडेंट्स और कोफी एटेंडेंडेंट क्लीनर बेकरी एटेंडेंडेंट्स की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आपका experience, supermarket, store, fuel station और service center के experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है और client interview जो 24 नॉमबर को हो रहा है उसमें apply करने के लिए vacancy है machine operator, industrial helper, seat metal fabricator, assembly line fitter, welder और production engineer की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आपको assembly factory का experience है तो आप इसके लिए apply करते है apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर दे, resume.dss-hr.com पे यह dynamic stopping service office से gulf के लिए requirement है और कुछ information चाहिए तो आप इनसे contact कर सकते है इनका contact number भी mention किया हुआ है next vacancy middle east के लिए requirement है maintenance personal refinery project के लिए requirement है इसका client interview 22, 23 और 24 नौंबर को होगा international overseas service office से इसमे apply करने के लिए vacancy है mechanical fitter, general fitter, mechanist, mechanical engineer की requirement है rotating और static में bench fitter, workshop engineer की requirement है machine shop के लिए tool room attendance, mechanical supervisor चाहिए rotating stating के लिए और supervisor की requirement वाल shop, mechanist, bench fitter में rotating equipment technician की requirement है और mechanical foreman और planning engineer चाहिए mechanical department के लिए mechanical technician की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए इसमें engineer के पास degree और 8 साल का कम से कम experience होना चाहिए supervisor के पास diploma और 8 साल का experience होना चाहिए और दूसरे जो department है उनके पास qualification ITI और 8 साल का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है इसका client interview 22, 23, 24 नौंबर को हो रहा है international overseas office से इसे short listing के लिए भी आप अपने cv इनको mail कर सकते है required at iosr.com पे next vacancy कतर के लिए है construction company के लिए requirement है यह free requirement है कोई charges नहीं लगेगा अलवकील international office से इसमें apply करने के लिए vacancy है light driver, heavy driver और helper की requirement है driver के पास valid कतर के driving license है तो driver इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए आप अपने cv इनको mail कर दे अलवकील cbs.gmail.com पे यह अलवकील international office से कतर के लिए requirement है free requirement है कोई charges नहीं लगेंगा आपके next vacancy United Arab Emirates के लिए requirement है यह 5 star hotel के लिए प्रेना consultancy office से इसमें apply करने के लिए vacancy है front office supervisor male और female दोनों ही चाहिए waiter और waitress के requirement है bartender और बार waitress hk stay wardress cabin stay ward chief department commission one kitchen utility और cleaner के requirement है hostess, laundry man और bell attendant के requirement है male और female दोनों ही चाहिए इनको apply करने के लिए आपका age जो है 22 से लेकर 35 तक होना चाहिए और कम से कम 2 साल का experience होना चाहिए five star hotel का गल्फ का experience और आपको English का knowledge है तो आप इसके लिए apply कर सकते है apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर दे brista.pranaconsultancy.com पे यह प्रेना कंसल्टनसी ओफिस है United Arab Emirates के लिए requirement है five star hotel है next vacancy kuwait और United Arab Emirates के लिए requirement है international overseas consulant office है kuwait का final client interview 25 नौवंबर को हो रहा है अनुपटेक में यह short term job के लिए इसमें apply करने के लिए vacancy है pipe fabricator pipe fitter और tube fitter helper और lever की requirement है mill right fitter rigor की requirement है welder चाहिए tig and arc में electrical technician और instrument technician की requirement है electrical technician और instrument technician के लिए long term job है यह long term के लिए requirement है United Arab Emirates के लिए requirement है pipe fitter, pipe fabricator, electrician और penter चाहिए wall के लिए इन vacancy के apply करने के लिए आप अपने cv इनको mail कर दे require078gmail.com और kuwait का client interview 25 नौवंबर को हो रहा है यह short listing के लिए आप चाहिए तो इनको भी cv mail कर सकते है international overseas consulant office से यह requirement है next vacancy Saudi Arab के लिए है आरामको project के लिए requirement है इसका client interview 25 नौवंबर को हो रहा है KPM enterprises office से इसमें apply करने के लिए vacancy है electrical foreman इनका 7 साल का gulp का experience होना चाहिए full tig welder की requirement है SS में और tig and arc welder की requirement है CS के लिए यह दोनों gulf return होने चाहिए pipe fabricator pipe fitter और industrial electrician की requirement है यह सभी vacancy है सौधी अरब के लिए इसे apply करने के लिए आपका client interview होगा 25 नौवंबर को tech skill India private limited में KPM enterprises office के तरफ से सौधी अरब के लिए next vacancy Qatar और United Arab Emirates के लिए requirement है Libra International Service Office के तरफ से Qatar के लिए shutdown job है इसका client interview 23 और 24 नौवंबर को हो रहा है अनुप टेक में इसमें apply करने के लिए vacancy है catalyzed foreman और PTW mechanical fitter, hydro jetter, heavy और light driver के requirement है और forklift operator के requirement है driver और operator के पास valid Qatar का license होना जरूर है तो apply कर सकते है यह free requirement है और United Arab Emirates के लिए free requirement है कोई charges नहीं लगेगा यह long term job है इसमें apply करने के लिए vacancy है alloy welder की requirement है copper, nickel और nickel chromium में SS welder की requirement है यह सभी vacancy के apply करने के लिए आपका experience, rig का, bridge and jacket का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते है इसे apply करने के लिए आप अपना CV short listing के लिए mail कर दे librajobs02.gmail.com पे libra international service office से next vacancy कोबैत के लिए requirement है oil and gas project के लिए इसका short listing चल रहा है Asia power overseas office में इसमे apply करने के लिए vacancy है engineer की requirement है engineer इनको चाहिए maintenance planning में mechanical और maintenance के लिए rotating equipment के लिए welding and fabrication में machine shop के लिए civil maintenance में material में supervisor की requirement है supervisor इनको चाहिए mechanical maintenance rotating equipment valve shop welding and fabrication bench fitter और mechanist refactory के लिए mechanical maintenance foreman की requirement है senior scheduler और scheduler की requirement है rotating equipment mechanic चाहिए और assistant की requirement है rotating equipment mechanic के लिए बाइलेंस machine operator जनरल फिटर बेंच फिटर एल्मोनियम फिटर टूल technician टूल रूम एटेंडेंडेंट एसिस्टेंट इंडेस्टरियल पलंबर mechanist टिग और आर्क वेल्डर पाइप फैब्रिकेटर की requirement है इन सभी बेकेंसियों का सोट लिस्टिंग चल रहा है सोट लिस्टिंग के लिए आप अपना सीवी इनको submit कर दे आप चाहे तो इनको ओनलाइन जाकर के इनके वेबसाइट पर भी जाकर के सीवी submit कर सकते हैं इनको mail भी कर सकते हैं और आगर आपका पास office है तो office visit कर ले बैतर होगा यह asia power overseas office कुबैत के लिए requirement है next vacancy सौधी अरब कुबैत और दुबाई के लिए requirement है इंटरनेशनल ट्रेड लिंग office सौधी अरब में find an restaurant के लिए requirement है इसका client interview 21 नौवंबर को हो रहा है office में Mumbai के इसमें apply करने के लिए बेकेंसी है restaurant manager catering supervisor bakery main bakery cheap south Indian cook CDB continental और Asian cuisine की requirement है कुबैत के लिए requirement है यह urgent requirement है यह गिलेटो फ्रेंचीस के लिए चाहिए इस्ट्री चीप की requirement है इनका experience जो है गिलेटो एंड आइस क्रीम का होना चाहिए तो इसके लिए apply कर सकते है इनका salary भी mention किया हुआ 600 KD रहेगा तूर्किस restaurant के लिए चाहिए कुबैत में cheap की requirement है ग्रिल्स में और assistant cheap की requirement है यह GCC का इनके पास experience होना चाहिए तो इसके लिए apply कर सकते है और repeated family के लिए requirement है domestic cheap की requirement है इनको भी अच्छे से experience होना चाहिए गल्फ का HIW restaurant के लिए requirement है वेटर की requirement है इसमें इनको वेटर को English का knowledge है तो इसके लिए apply कर सकते है दुबै के लिए जो requirement है यह दुबैी port के लिए requirement है इसमें apply करने के लिए vacancy cook की requirement है गल्फ का experience होना चाहिए Associates की requirement है, इनको भी Gulf का experience होना चाहिए, English का knowledge होना चाहिए Saudi Arab के लिए जो requirement हो, इसमें apply करने के लिए vacancy है New Build Rig Production Manager की requirement है और Habitat Technician की requirement है इनका short listing चल रहा है, short listing के लिए आप अपने CB इनको mail कर सकते है murali.itlservice.net पे और इनका client interview भी Saudi Arab का, जो restaurant का है इसके 21 November को आज client interview हो रहा है, मुंबई में, आपको client interview भी face करना होगा यह international trading office है, और कुछ information चाहिए इनसे related तो आप इनसे contact कर सकते हैं, इनका contact number भी दिया हुआ है Next vacancy, Saudi Arab के लिए है, अलफणार company के लिए यह long term job है, free requirement है, इसके client interview 22 November को हो रहा है beta consultancy office है, इसमें apply करने के लिए vacancy है, cable manufacturing factory के लिए requirement है production coordinator, production technician, laboratory technician, CV line technician, senior storekeeper और drugman चाहिए, mechanical, electrical और electrical panel का experience होना चाहिए management को maintenance technician की requirement है, mechanical और electrical के लिए इन सभी vacancy हो के apply करने के लिए आपके past qualification, ITI और diploma है और कम से कम past साल का experience है, इनसे related field का तो आप इसके लिए apply कर सकते है इसमें apply करने के लिए आपका age भी 24 से 35 के अंदर होना चाहिए, तो आप इसके लिए apply कर सकते है और आपके past qualification, ITI डिपलोमा और past साल का कम से कम experience होना चाहिए related field से तो आप इसके लिए apply कर सकते है, apply करने के लिए आप अपने CB इनको mail कर दे और 22 तारीक को इनका client interview हो रहा है, सौधी अरब के लिए ये free requirement है, beta consultancy office है next vacancy, kubet के लिए requirement है, ये के NPC company के अंडर में काम करने वाली company है, ये 11 महिने का shutdown job है इसके client interview मुंबई में 26 नौवंबर को हो रहा है और चन्नई में 1 दिसंबर को होगा ये link international palacement service office के तरफ से, इसमें apply करने के लिए vacancy है conditional monitoring engineer की requirement है, mechanical engineer, mechanical supervisor, rotating supervisor, safety supervisor की requirement है scalp holder, rigging supervisor, welding and fabrication supervisor, mechanist supervisor, valve shop supervisor, auto shop supervisor, rigger, mechanical heat exchanger supervisor, scalp holding supervisor, legger rotating equipment mechanic, bench fitter, general fitter, hydro jetter की requirement है machine operator में heavy equipment mechanic, 6G antique arc welder की requirement है ये welder की बहुत सारी केटेगरी है, इसमें बहुत से welder की requirement है mechanist की requirement है, और pipe fabricator चाहिए heavy driver की requirement है, इनके पास Qubait का valid original license होना चाहिए और crane operator की requirement है, heavy equipment operator की requirement है crane operator की requirement है, driver और operator के पास Qubait का original license होना चाहिए industrial labor की requirement है, इन सभी vacancy को apply करने के लिए इन से related आपके पास qualification, bachelor, engineering, diploma या ITI है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, apply करने के लिए आप नसीबी इनको mail कर दे, mobile link cb.gmail.com पे यह link international palacement service office requirement है, Qubait के लिए sudden job है, sudden job है, इसका client interview भी मुंबई में 26 नोवंबर को हो रहा है और चन्नाई में भी होगा एक December को, next vacancy, सौधी अरब में jubail के लिए requirement है, logistic and tech service company के लिए requirement है इसका client interview बहुत ही जल्द मुंबई, कैलकत और बैंगलोर में होने वाला है international management service office है, इसमें apply करने के लिए vacancy है, fire and safety officer की requirement है warehouse keeper और supervisor और forklift operator की requirement है, इन सभी vacancy हो के related, इन से related experience और qualification है और आपको English का knowledge है, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, apply करने के लिए आप अपना CB इनको mail कर दे aachan.imsjobs.in पे, ये international management service office है, सौधी अरब के लिए requirement है next vacancy, Nigeria के लिए requirement है, oil and gas company के लिए, इसका client interview 22 नौवंबर को हो रहा है anuptek में, area international office के तरफ से, इसमें apply करने के लिए vacancy है 6G CS TIG and Arc pipe welder की requirement है, इनका test होगा, जो free test होगा, कोई आपको pay नहीं करना होगा trade test होगा 3G CS plate structural welder की requirement है, इनका भी test होगा, free test होगा, कोई आपको pay नहीं करना होगा structural fitter की requirement है, pipe fitter, grinder, gas cutter और rigor की requirement है यह सभी vacancy के apply करने के लिए, आप अपना CV इनको mail कर दे और इसका 22 नौंबर को client interview हो रहा है, area international office के तरफ से, आपको office visit करना होगा इसमें से आपका trade test होगा, कोई आपका payment नहीं लिया जाएगा, वो trade test खुद client pay करेगा इसका बहुत ही जल्द flight होने वाला है, Nigeria के लिए, next vacancy, Oman के लिए requirement है, यह semi government company है, CPI company, अस्याद company का नाम है, free requirement है इसका client interview 28 और 29 नौंबर को हो रहा है, प्रेना consultancy office है, इसमें apply करने के लिए vacancy है, plate fabricator, fitter, pipe fabricator, fitter की requirement है इनका salary भी mention किया हुआ है, जो 186 प्लस Omanirial रहेगा, वो आपके experience को उपर रहेगा, उपर नीचे भी हो सकता है और इसमें overtime भी मिलेगा, अगर आप इसके लिए interested है, तो अपने cb, इनको दिये हुए email id पे mail कर दे, interview at prena consultancy.com पे और इसका client interview 28-39 को हो रहा है, जो आपको phase करना होगा next vacancy, Qatar, Sarja, United Arab, इमेरत और रोमानिया के लिए है अजित management office requirement है, Qatar के लिए catering company के लिए requirement है इसमें apply करने के लिए vacancy है, assistant kitchen manager, cost controller, intercontinental chief decision, source chief, chief grade manager, kitchen artist, salad maker, chief department, day and night में, food truck के लिए driver, intercontinental cook, assistant cook, baker, pastry man, assistant pastry man, assistant baker, logistics supervisor, cleaning supervisor, logistics agent, store keeper, store helper, kitchen security, staff के लिए bus driver, driver चाहिए heavy और medium light गाड़ियों के लिए, इनके पास कतर का license होना चाहिए इस vacancy को apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर दे, cb.consultant35.gmail.com या आप इनको call भी कर सकते है इसमें सार्जा के लिए requirement है, cement factory के लिए, plant के लिए electrician की requirement है इसके लिए apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर सकते है resume.ajits.gmail.com पे या आप इनको call भी कर सकते है United Arab Emirates में interior designing company के लिए requirement है senior carpenter furniture site spray painter senior carpenter furniture के लिए site spray painter joinery carpenter के लिए requirement है एक grade में painting foreman site supervisor estimator wooden के लिए और tick welder carpenter के चाहिए gypsum में finishing के लिए wood polisher machine operator चाहिए beam है FG store delivery site semi fitter aluminium fabricator और polisher की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail करते है resume.india502.gmail.com पे या इनसे related कुछ information चाहिए हो तो आप इनको call कर सकते है United Arab Emirates में facility management company के लिए requirement है housekeeper और jointer की requirement है यह free requirement है इसके लिए कोई charge नहीं देना होगा इसे apply करने के लिए आप अपना cb इनको mail कर दे resume.ajits.gmail.com पे या इनसे related कुछ information चाहिए तो आप इनको call कर सकते है Romania के लिए requirement है heavy industry है इसमें apply करने के लिए vacancy है MIG welder की requirement है log submit assembler और log submit assembler की requirement है इस vacancy को apply करने के लिए आप अपने cb इनको mail कर सकते है ajits.701.808.gmail.com पे और इनसे related कुछ information चाहिए तो आप इनको call कर सकते है यह अजीत management and manpower consultancy office requirement है Qatar, Sarja, United Arab Emirates और Romania के लिए तो दोस्तो अभी बहुत सी vacancy है जिसका मैंने वीडियो में उसको mention नहीं किया अगर मैं वीडियो में mention करूँगा तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा तो अगर आपका job इस वीडियो में नहीं मिलता है तो आप मुझे whatsapp कर सकते है या comment box में लिख दे आपका job से matching करके मैं आपको message कर दूँगा full details दे दूँगा किस office से कहा के लिए requirement है आपको office का नाम, address और आपको contact number सभी मिल जाएंगे तो आपका job नहीं मिलता है तो आप मुझे message कर दे description में आपको मेरा whatsapp number हमेशा मिलेगा और आप comment करेंगे तो comment में मैं आपको reply दे दूँगा अगर आप इस channel पर पहली बराये तो channel को भी subscribe कर ले जिससे आगे vacances related video का notification आपको मिलता रहे और video अच्छा लगे तो like करें और अपने दोस्तों के साथ भी share करें video में आकर तक बने रहने के लिए thank you